Assalamu alaikum, uh, dear audience. I am Qaiser Sajjad and today I'll discuss with you famous Indian authors and their important works. तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं Rabindranath Tagore को। टैगोर एक बंगाली इंडियन ऑथर थे और उनकी वजह शोहरत उन्हें Nobel Prize for literature 1913 में मिला। वो पहले इंडियन और बल्कि इसी तरह वो पहले Asian थे जिन्हें अदब का Nobel Prize मिला। इनको Mahatma Gandhi ने भी Gurudev का टाइटल दिया, Gurudev का ख़िताब दिया और जो इनको ये जो Nobel Prize मिला था वो उनको इनकी शायरी की किताब Gitanjali पे मिला था। Gitanjali की सिग्निफिकेंस ये है कि इसका जो इंट्रोडक्शन था English वर्जन का वो शायर W.B.
आयरिश।
Yeats ने लिखा था, जिसे ख़ुद बाद में Nobel Prize मिला। इसके अलावा Rabindranath Tagore को बरतानवी बादशाह George V ने Knighthood का टाइटल दिया था, लेकिन उन्होंने Jaliyawala Baag Massacre के बाद 1919 में इसको वापस कर दिया गया। Rabindranath Tagore के Important Works सबसे पहले तो Gitanjali जो कि उनकी शायरी की किताब थी, इसमें 103 नज़में हैं। उसके अलावा इन्होंने ड्रामे भी लिखे, The Genius of Valmiki, Muktadhara, The Sacrifice, The Post Office, Dak Ghar, The Home and the World, Thought Relics, Sacrifice and Other Plays. इसके अलावा द रिलीजन ऑफ मैन इनके लेक्चर्स की कंपाइलेशन है। दूसरे नंबर पे हम डिस्कस करेंगे Sarojini Naidu को। Sarojini Naidu एक फेमस इंडियन पॉलिटिकल एक्टिविस्ट और पोइट थी। उन्होंने सिविल राइट्स, वुमेन एमेंसिपेशन और एंटी इंपीरियल आइडियाज़ के लिए बड़ी जद्दोजहद की और वो इंडिया की इंडिपेंडेंस की स्ट्रगल में एक अहम किरदार हैं। इनकी शायरी के काम की वजह से इन्हें the Nightingale of India या भारत कोकिलिया भी कहा जाता है। नायडू की जो अहम जो Important Works हैं इनमें है The Lady of the Lake, ये उसने तेरह साल की उम्र में लिखी थी और इस जो नज़म में कोई तेरह सौ लाइंस हैं। The Golden Threshold, it consists of uh, 40 poems. The Bird of Time, Song of Life, Death and Spring, uh, it consists of total uh, 46 poems. और इसका ये जो टाइटल है वो उमर ख़याम से लिया गया है। The Broken Wing, Songs of Love, Death and Spring, including the Gift of India. इसके अलावा इन्होंने मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्हें पाकिस्तान में कायद आज़म भी कहा जाता है, उसके ऊपर एक किताब एन एम्बेसडर ऑफ यूनिटी जो कि उनकी बायोग्राफ़ी है और उनकी तकारीर पर मुश्तमिल है, लिखी।
तीसरे नंबर पे जो एक अहम इंडियन राइटर है वो है आर के नारायण। आर के नारायण की वजह शोहरत उनका जो काम जिसको उन्होंने फेमस एक फिक्शनल साउथ इंडियन टाउन अपने वर्क में क्रिएट किया जिसका नाम था मलगदी। तो वो जो इंडियन लिटरेचर इन इंग्लिश है उसके लीडिंग राइटर्स में से है मलिक राज आनंद और राजा राव के साथ, बल्कि मलिक राज आनंद, आर के नारायण और राजा राव को इंडियन लिटरेचर इन इंग्लिश की ट्रिनिटी भी कहा जाता है। नारायण का दोस्त और मेंटोर ग्राहम ग्रीन ने इसको बहुत मदद की उसकी वो जो पहली चार किताबें पब्लिश करवाने में। तो इसका जो ये जो फिक्शनल टाउन मलगदी है ये सबसे पहले इसने इंट्रोड्यूस करवाया था स्वामी एंड फ्रेंड में। इसके अलावा इसे इसकी अदबी खिदमात के ऊपर आर के नारायण को साहित्य अकेडमी अवार्ड भी मिला गया और इसके नावल द गाइड पे एक फ़िल्म भी बनाई गई जिसको Filmfare award for the best film मिला। और नारायण की जो कैरेक्टर्स हैं और उसका वो जो फिक्शनल उसने एक टाउन क्रिएट किया है उसकी बिना पे इसको विलियम फाकनर से भी कंपेयर किया जाता है। और जो उसने शार्ट स्टोरीज़ लिखी हैं वो उन शार्ट स्टोरीज़ की वजह से इसे इंडियन शार्ट स्टोरी राइटर्स में गाइड मोपसा भी कहा जाता है। इसके जो Important Works हैं आर के नारायण के, सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं इंपॉर्टेंट नॉवेल्स, वो हैं Swami and Friends, The Bachelor of Arts, The Dark Room, The English Teacher, Mister Sampath, The Printer of Malgudi, The Financial Expert, Waiting for the Mahatma. ये एक पार्टीशन नावल है जो जिसमें Mahatma Gandhi गांधी जी का भी जिक्र है। The Guide, The Man Eater of Malgudi, The Vendor of Sweets, The Painter of Sign, A Tiger for Malgudi. उसके अलावा जो उसकी इंपॉर्टेंट शार्ट स्टोरी कलेक्शन है इसमें मेलगदी डेज, ये नाइन स्टोरीज इसमें शामिल हैं। एन एस्ट्रोलॉजर डेज, ये इसमें थर्टी स्टोरीज शामिल हैं। Under the Banyan Trees and Other Stories, A Horse and Two Goats. इसके अलावा इसने कुछ नॉन फिक्शन वर्क भी लिखे जिसमें कुछ बायोग्राफीज़ भी हैं और इसकी ऑटोबायोग्राफी भी है। उसमें My Dateless Diary, Reluctant Guru, My Days, ये बेसिकली एक ऑटोबायोग्राफी है। A Winter Nightmare, Swami and Friends. उसके बाद जो इम्पोर्टेंट इंडियन ऑथर है वो है मलिक राज आनंद। मलिक राज आनंद ना सिर्फ एक इंडियन राइटर हैं इंग्लिश के, बल्कि वो एक सोशलिस्ट भी थे और उन्होंने अपने नॉवेल्स में पुअर क्लास और जिन्हें हम अनटचेबल, शूदर और अछूत कहते हैं, उन लोगों की रिप्रेजेंटेशन की। उसका जो नावल अनटचेबल बेसिकली एक प्रोटेस्ट है इंडियन माशरे के ख़िलाफ़। इसके अलावा उसके दूसरे वर्क्स जैसे कि Coolie and Two Leaves and a Bud, इसमें भी हमें एक मतलब पुअर कास्ट की ट्रेडिशनल इंडियन सोसाइटी में डिपिक्शन नज़र आती है। तो उसके जो इम्पोर्टेंट वर्क हैं मलिक राज आनंद के, वो हैं Untouchable, Coolie, Two Leaves and a Bud, Lal Singh की एक ट्रिलोजी है The Village, Across the Black Water, The Sword and the Sickle. ये जो टाइटल था ये जॉर्ज ऑरवेल ने दिया था इस नावल को। The Big Heart, The Private Life of an Indian Prince, ये बेसिकली एक ऑटोबायोग्राफिकल इन नेचर है जो कि डील करता है abolition of princely state system in India. उसके अलावा ऑटोबायोग्राफी में सेवन समर्स। मलिक राज आनंद के बाद अब हम डिस्कस करते हैं राजा राव को। राजा राव भी एक इंडियन राइटर हैं जिन्होंने इंग्लिश लैंग्वेज नॉवेल्स और शॉर्ट स्टोरीज़ लिखी हैं। इनका जो वर्क है वो डीपली रूटेड इन मेटाफिजिक्स। इनका जो शोहरा आफाक novel The Serpent and the Rope, ये बेसिकली एक सेमी ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल है जो कि recounting search for spiritual truth in Europe and India. और इसके इस नावल के तौर पे इन्होंने अपने आप को जो फाइनेस्ट इंडियन प्रोज स्टाइलिस्ट के तौर पे अपने आप को इस्टेब्लिश किया, रिकग्नाइज़ किया और उनके इसी नावल की बिना पे इन्हें 1964 में साहित्य अकेडमी अवार्ड दिया गया। जो राजा राव के इसके अलावा दूसरे जो अहम वर्क हैं उसमें Kanthapura, The Cat and Shakespeare, A Tale of India, Comrade Kirilov, The Chess Master and His Novels, और उसकी शॉर्ट स्टोरीज़ में The Cow of the Barricades, The Policeman and the Rose, On the Ganga Ghat, और उसके नॉन फिक्शंस में Changing India an Anthology, The Great Indian Way, A Life of Mahatma Gandhi, ये बेसिकली बायोग्राफी है। इसके बाद अब हम डिस्कस करते हैं अनीता डिसाई को। अनीता डिसाई भी एक इंडियन नॉवलिस्ट हैं और उन्होंने एक राइटर के तौर पे वो तीन दफ़ा शॉर्ट लिस्ट हुई हैं बुकर प्राइज़ के लिए। उन्होंने साहित्य एकेडमी अवार्ड 1978 में उनका जो नावल था फा, फायर ऑन द माउंटेन, ठीक है, वो हासिल किया। और उनके जो Important Works हैं उसमें The Artist of Disappearance, The Zigzag Way, Fasting Feasting, Scholar and Gypsy, In Custody, The Village by the Sea, Clear Light of the Day, Games at Twilight, Fire on the Mountain, Cat on the House Boat, Where Shall We Go This Summer, The Peacock of the Peacock Garden, The Peacock Cry, Voices in the City, Bye Bye Blackbird.
अनीता डिसाई के बाद अब हम डिस्कस करेंगे शोभा डी को। शोभा डी एक इंडियन नॉवलिस्ट और कॉलमनिस्ट हैं और वो उन्हें जो बेहतर जाना जाता है her depiction of socialites and sex in her works of fiction, और इसीलिए इन्हें इंडिया का जैकी कोलिंस भी कहा जाता है। और ये रेगुलर कॉलमनिस्ट हैं टाइम्स ऑफ इंडिया के संडे एडिशन की। इनकी जो शोभा डी की इंपॉर्टेंट बुक्स हैं वो हैं Small Betrayals, Sandhya Secret, Superstar India from Incredible to Unstoppable, Speed Post, Second Thought, Starry Nights, Socialite Evening. ये इनका पहला नावल था जो कि 1989 में पब्लिश हुआ। जंपा लहरी जंपा लहरी एक अमेरिकन ऑथर हैं जिनका ताल्लुक इंडियन इमिग्रेंट फैमिली से है और इनको बेहतर जाना जाता है इनकी शॉर्ट स्टोरीज़, नॉवेल्स और एसेज इन इंग्लिश, और इसके अलावा इनका एक तारुफ इटालियन भी है। उनका जो पहला ही डेब्यू कलेक्शन थी शॉर्ट स्टोरीज़ की, इंटरप्रेटर ऑफ मेलोडीज़, उसने 1999 में पुलिट्ज़र प्राइज़ फॉर फिक्शन और पेन हेमिंगवे अवार्ड जीता। और उनका जो पहला नॉवल था द नेम सेक 2003 में, उसको इसी नाम से फिल्म बनाई गई, उस पर अडॉप्ट किया गया। इनके जो पहले नावल द नेम सेक को न्यूयॉर्क टाइम्स ने नोटेबल बुक कहा, जबकि Los Angeles Times Book Prize finalist भी था और इसके एक मेजर हिस्से पे एक फिल्म भी बनाई गई है। अनअकस्टम्ड अर्थ ने इनका एक शॉर्ट स्टोरी थी, उसने Frank O'Connor's International Short Story Award जीता, जबकि उनका जो सेकंड नॉवल था द लो लैंड, ये फाइनलिस्ट था दोनों के लिए मैन बुकर प्राइज़ और National Book Award for Fiction का। और जनवरी 22 2015 में लहरी को पचास हज़ार dollar DSC prize for literature मिला उनकी जो नावल है लो लैंड के लिए। इन अपने इन वर्क्स में लहरी ने बेसिकली एक्सप्लोर किया है इंडियन इमिग्रेंट एक्सपीरियंस को अमेरिका में। इसके अलावा लहरी 2015 से प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर ऑफ क्रिएटिव राइटिंग के तौर पे भी काम कर रही हैं। इसके बाद आखिर में हम डिस्कस करेंगे अरुंधति राय को। अरुंधति राय एक इंडियन ऑथर हैं जो कि जानी जाती हैं अपने novel The God of Small Things, जिसने बुकर प्राइज़ फॉर फिक्शन उन्नीस सौ सतानवे में जीता था और ये बेस्ट सेलिंग बुक थी by a non expatriate Indian author. इसके अलावा वो एक पॉलिटिकल एक्टिविस्ट भी हैं जो कि ह्यूमन राइट्स और एनवायरमेंटल कॉज के लिए काम करती हैं। उनका जो इम्पोर्टेंट फिक्शन है वो है The God of Small Things जो कि पब्लिश हुआ 1997 में। इसके अलावा उसके 10 साल बाद इन्होंने The Ministry of Utmost Happiness शाया कराया। इनके नॉन फिक्शन वर्क में The End of Imagination, The Algebra of Infinite Justice, War is Peace, The Greater Common of God, Walking with the Comrade शामिल हैं। So keep watching our videos. That's all for today. In case of any problem or suggestion, please comment below. Take care. Allah Hafiz.